देखिए क्या बढ़िया और शानदार ये सत्तू की बर्फ़ी बनी हुई है, Diwali Special Sattu की बर्फ़ी। स्वागत है आपका Sonia Goes Natural में। चलिए बनाते हैं ये स्पेशल Diwali Sattu Barfi। अब ये जो है ये हेल्दी भी है, जिसमें हमने दो कप चना लिया है और एक टेबलस्पून हमने मिक्स नट्स लिए हैं, चार से पाँच इलायची के दाने हैं, तीन टेबलस्पून हमारा ओट्स है और सजाने के लिए ड्राई फ्रूट और रोज़ पेटल्स हैं। तो देखिए ये हेल्थ और न्यूट्रिशन से भरी हुई है और बनाने में झटपट बन जाती है। तो हमने ये पाउडर जो है सत्तू का, चने का हमने पीस ली के छान लिया है और इसके अलावा हमने ये ड्राई फ्रूट का पाउडर जो है इसे भी छान लेते हैं ताकि हमें एक बड़ी स्मूथ कंसिस्टेंसी की बर्फ़ी मिले। आप चाहें तो जो मार्केट ब्रॉट चने हैं आप उसे हल्का सा भून सकते हैं ताकि उसमें महक और आए, because ये जो है हमारी फायरलेस बर्फ़ी है। देखिए कितनी झटपट बन जाती है। अब यहाँ हम तीन टेबलस्पून ओट्स पाउडर डाल रहे हैं। देखिए इसमें आपको सारा कुछ हेल्दी इंग्रेडिएंट्स मिलने जा रहे हैं, तो आप इसे गिल्ट फ्री खा सकते हैं। चीनी जो है इसमें एक ही ऐसा इंग्रेडिएंट है जिसको आप थोड़ा सा एंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि हमारे ये देखिए अब हम इसमें जो है ये पीसी हुई चीनी डाल रहे हैं। तो बस अब ये सारा कुछ हम मिक्स कर देंगे। एज फार एज चीनी है वो मैंने ब्राउन शुगर ली है, वन फोर्थ कप चीनी ली है, तो ज़्यादा चीनी भी नहीं है कंपेयर टू जितनी हमारी बर्फ़ी बन सकती है। ये बहुत ही कम मात्रा की हमने चीनी ली हुई है। बस अब क्या है, अब हम इसमें ये जो दूध डालेंगे ये तीन से चार टेबलस्पून वार्म मिल्क है, कुनकुना दूध है, गुनगुना दूध जिसे आप कहते हैं। इस गुनगुने दूध को आप थोड़ा-थोड़ा करके मिक्स करेंगे ताकि आप इसका एक स्मूथ सा एक आटा गूंद सकें। तो आप इसे एक साथ ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके आप मिक्स करें और ये आपका एक बहुत ही बढ़िया स्मूथ डो फॉर्म हो चुका है। अब ये जब स्मूथ डो फॉर्म हो चुका है हम इसमें डालेंगे घी। ठीक है, थोड़ा सा एक से दो चम्मच के हिसाब से आप घी डालिए और उससे ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं है घी की, ताकि एक स्मूथनेस जो है और एक ड्राइनेस जो होती है हल्की सी चने में, वो इससे दूध और घी दोनों से दूर हो जाएगी। और देखिए क्या बढ़िया कलर आया ना, आपको गैस जलाने की ज़रूरत है ना कुछ, और आपकी बन जाएगी झटपट से बर्फ़ी। और ये है आपका कंसिस्टेंसी जो आपको चाहिए है इसके लिए। बस अब आपने क्या करना है, ये ग्रीस सी आपने प्लेट लेनी है, इसमें आपने घी लगा देना है ताकि बर्फ़ी निकलने में फटाफट कोई मुश्किल ना हो, आसानी से आपकी बर्फ़ी निकल जाए।
देखिए, बस अब इसे हम फैला देंगे और इसे हम सेट करने के लिए रख देंगे। और आप बताएँ, आप दिवाली में क्या बना रहे हैं? आप अपनी रेसिपीज़ हमारे साथ शेयर करें ताकि हमें भी कुछ आइडियाज़ मिलें और कुछ आपके लिए स्पेशल बनाने का। देखिए, अब हमने इसको सेट अच्छे से अरेंज करके इसके ऊपर जो चॉप्ड नट्स थे, ये पिस्ताशियो है और बादाम और थोड़ी सी सूखे हुए गुलाब की पंखुड़ियाँ महक के लिए ये हमने डाल दिया। और देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है। बस अब इसके अच्छे से प्रेस कर देते हैं सारे साइड से। आप चाहें तो इसे फ्रिज में रख सकते हैं, वरना ये बाहर भी आराम से आधे घंटे के अंदर सेट हो सकता है। फ्रिज में आपको पंद्रह मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और अब ये रेडी है खाने के लिए। हमारे घर की ये फेवरेट मिठाई है जो हर महीने तो बन ही जाती है। दिवाली तो सिर्फ बहाना है और बनाने के। देखिए ये बन गई है और अब इसकी कंसिस्टेंसी आप हम, हम मैं आपको बता रही हूँ कि देखिए कितनी सॉफ्ट कंसिस्टेंसी है इसकी। मुंह में डालिए तो घुल जाए इस तरह की है। एंजॉय कीजिए ये वाली बर्फ़ी दिवाली पे। हैप्पी दिवाली।